कड़े रुख में नजर आ रही है अलोग जी इस तरीकी के बयानों का जंता पर क्या असर पड़ेगा क्योंकि दस्तारी को वोटिंग हो नहीं है तो जंता मुद्दो पर तो वोटिंग करेगी ही लेकिन साथी इस तरीकी की जो बयान दिये जाते हैं उससे कभी-कभी नेगटि सब्सक्राइब करते हैं और अधार करता है उसे पर करता है रही बाद जो गाली और जो महावरा वजो है इसको भी जंदा घ्याम रखती है कौन क्या बोलना उसका वखाब बड़ा इक असर पड़ता है इसने के लिए अधिकार भी है। करते हैं पहले वह उवा कार्करता होते हैं। प्रमोद स्वामी जी लगाता बिने हुए प्रमोद जी जिस तरीके से दिखा जाए तो प्रधान मंतरी एंडिर मोधी के उपर को भी अगर विपक्षी पाचे कोई कटाक्ष करती है तो वो उल्टा उनी परवार कर देते हैं उसका जरीए जिसका चुनावब में फायदा मिल है देखिए ऐसा है कि परधान मंतरी मोधी जी ने इस बात को कहा भी है जब भी कोई मेरे उपर जी मैं पुल बनाता हूँ और उसका उसका भी बहुत सद्वियोग करते हैं तो यह ठीक है अभी प्रेम जी ने कहा कि यह गाली नहीं है तो हो सकता है उनकी बापते मैं तर्क वितर्क नहीं करूंगा लेकिन एक देश के परवाद पर्धान मंतरी को के बारे में इस तरह की टिपनी करना की जहरीला सांप है मौत का सौदागर है नीच है इस तरह की टिपनी करना क्या उचित है ये देश की जमता के विवेक पर इस प्रसन को मैं छोड़ता हूँ तीवारी जी जो कॉंग्रिस के प्रतिनीदी है उन्होंने कहा भस्तचार का उन्होंने परसंग उठाया तो बड़ा ताज्यूब होता है जिस पार्टी के नेता सोनिया जी और राहूल जी खुद नेश्टल हेराल केस्ट में बेल पर है वो पार्टी अगर भस्ताचार के उपर में अगर सवाल खड़े करती है तो पहले अपने गिर्मा पे तो जाहिए जिनके अपने घर सीसे के होते में दूसरों के घरों पे पत्थर नहीं पैट फैका करती आपके नेता खुद बेल पर है और आप इमामदारी की बात करते हैं तो अगर आप इमामदारी और सुचिता की बात करते हैं तो आप डीबिटी क्यों नहीं लेके रहा है आपके ही नेचा राजीव जी ने एक समय कहा था कि मैं एक रुपया भेशता हूँ और जमता के पास में सिर्फ 15 पैसा पहुंचता है आज तो मोदी जी डीबिटी लेकर का है डारेक्ट बैंक ट्रास्पर के साथ पूरा एक रुपया ही देश की जमता के साथ पास पहुंच रहा है 2014 तक भारत जो था 2 ट्रिलियन डॉलर की एकोनोमी था और आज 3.5 ट्रिलियन डॉलर की एकोनोमी नो वरस में पहुंच चुका है तो ये क्या बदलाव दिखाई नहीं दे रहा 11 नंबर पे हमारी एकोनोमी थी वर्ड में आज पाचवे नमबर पे हमारी एकोनोमी आ गई वो भी इतने बड़े करोना काल के जो बुरी जो विश्व में जो तरास्ती हुई उसके बावजूर भी हम आज पाचवे दिस्तान पर पहुंचे हैं तो क्या ये उपलब्दियां आपको दिखाई नहीं देती आज जिस तरह स और आज पूरा विश्व भारत की और आसा पूरन दिस्ती से आज देख रहा है चुनाव आएंगे चुनाव जाएंगे कोई जीतेगा कोई हारेगा ये बड़ा प्रस्न नहीं है लेकिन प्रस्न है जो इस देश की सब्विता और संस्कृती है इस देश की जो गरिमा है इस मैं समर्सन नहीं करता वो भी गलत है हमारी लड़ाई बैचारिक लड़ाई होनी चीए इंडिविजन लड़ाई नहीं होनी चीए आए हम सब मिलकर करके देश की राजनिती का अश्तर उटाने का प्रयास करें यही मेरी आप सबसे विंती है मुनोच तिवारी जी विंती को स ऐसी उमीद है कि अनुराग ठाकूर से ले करके और तमासाभी प्रग्यात तमाम लोग इनकी बातों को सुन रहे होंगे तो आपने बिलकुल सही कहा देखें आज जो बयान है और जो बयान बाजियां हैं आपके डल के नेताओं की द्वारा अगर वो मर्यादित हो जाए मु आप देता हूं तकि ऐसा है कि मैं बारम बारी इस बात का सवाल आपसे कर रहा हूं कि आप मुझे एक बात बता दिजिए कि वरस्टाचार सुचिता मर्यादा इन तमाम चीजों का अगर आप अउलोकन करें तो यहीं तो कारण है कि आपसे सवाल किया जा रहा है कि करनाटका कि लोग आपको आखिर 40% कमिशन खोर की सरकार क्यों कह रहे हैं आखिर पूरे प्रदेश में इससी बात को लेका सवाल है और मैं आपको एक बात बताता हूं देखे सुचिता और मर्यादा का जहां तक सवाल है जिस दिन मुझे नहीं लगा मैंने आपको कभी नहीं यह कहते नहीं सुना आप एक बार कहिए ना टेलिविजन चैनल पर स्विकार कर लिजे कि अनुराग ठाकुर का जो मंच पर बयान था ओभाजपा और भाजपा के नीटियों के वीप्री था बोलिए टेलिविजन चैनल पर आप किसे कर रहे हैं आप अपील वह कर रहे हैं जिसको हम अगर आप स्विकार करते हैं, तो बहुत बहुत धन्यवाद आपको, हम तो यही कह रहे हैं, खड़गे साम यही तो बोला है, किस देश में स्काम परदाई जो उन्माद है, उसको खत्म किया जाना चाहिए, देश में ब्रस्टाचार के उपर चर्चा होनी चाहिए, आपने ब अगरा के नाम पर सरकार बनाई, और क्लीन चिट किस ने दिया, आपकी सरकार ने क्लीन चिट दिया, क्यों? यही तो मैं कह रहा हूं कि आप लोग रैबल राउजिंग का गेम करते हैं चुनाओं में, आपको याद होगा कि आज तक जितने भी आरोप आपके द्वारा लगा पर लोगों को दिख ब्रामित करने का काम आप लोग बंद कर दीजे, देश की जनता बहुत जागरूक है, और करनाटका तै कर देगा, कि आप लोगों की गलत बयान बाजी और लोगों को दिख ब्रामित करने की राजनी इस देश में नहीं चलेगी, ठीक है, प्रभो स्वा कुट लेता है और कोट इस बात का संच्जान लेकर के इस पे डिन्यांव देगा में तो ँशन सबुछरे सथा न मीज़ाने कि अज़ारित है तो इस ptस कार करने में आपको क्या प्ती यह फिर एक प्नूर बाट यह प्युंपर दुस्ति नबर का तो आप भाजपा के प्रवक्ता हैं इसी बोलिए जैनलर पर बोल दीजे कि अनलाग आपूर के बयान को हम एक सब्सक्राइब करते उस बयान को जोड़ दिया तो अगर ऐसे ही उधारन दे तो मैं सेखड़ उधारन आपको दे सकता हूँ परदान मंतरी के मनी संकरियर ने नीच कहा आप खड़गे साब जैरीला साब बोल रहे हैं राहूल गांदी चोकिदार चोर बोल रहे थे तो यह ऐसे तो सेकड़ो बयान है तो मैं इंडिविजल पर नहीं जाना चाहता कि किसने क्या बोला और वो बोलने का कोई तुक भी नही चुनाओ जो है मुद्धो के अधार पर लड़ना चाहिए श्जार कर देचार केशार लड़ना चाहीं और वीचार जारा की बात अगर आप करते हैं स्वस्थ बाइस होगी क्रा आप आप शचिता की बात करतें हैं तो आप जड़ह का यहाप नहीं लेकर कर किए आपके आप स्पोर्ट से पड़े बड़े विद्वान वेक्टी थे फिर उन्हों ने कि इस लिकेज को खत्म करने के लिए क्यों विवस्ता नहीं ली तो यह सारे प्रस्तों का जवाब आपकी तरफ उठाएंगे तो आपकी तरफ पांच उगलिया उठेंगे इस बात का भी आप ज्यान द असाम में कॉंग्रेस की सरकार थी नेली में दंगे हुए कितने लोगों कितने लोगों लोग मारे गए तो अगर कोई बात चुनाव के समय कही है तो वो बात उन्होंने कुछ तथ्यों के अजार पर कही होगी और कॉंग्रेस का इतिया सेंट्रल में तो आप में बैठे ना भारतिये जनता पार्टी का पक्ष रखने में दिक्कत हो रही होगी आपको सुचिता और मर्यादा के ऊपर आप अभी बोल दिये अपने अभी बोल दिया कि चुनाव के समय अमीच साहजी बोल गये होंगे मतब चुनाव के समय अमीच साहजी ये बोल रहे है कि अगर करनाटक की जनता को धंका रहे है कि अगर करनाटक में कांग्रेस आगी तो दंगा होगी तो ये दंगा कौन करवाएगा आप दूसरी बात सुन लिए देखिए आप घिर गया बोल दिया आप गंती से आम इस बात हैं आप बारं बार करें राजीव गांदी अरे राजीव गांदी तो उस इमांदार व्यक्ति का नाम था जिसने व्यवस्था के उपर बात की थी अडानी को उपर चर्चक कर लिजे ना थे इसके प्रधान मंपिर अडानी को बर को नहीं बोलते है बोलिए अचा ठीक है इस तरह कि कि अगर बयानों का इस्तमाल होता रहेगा तो इस तर लगातार गिरता जाएगा अचा ठीक है अब बता आप बताई एगे अपने प्रमोद स्वामी जी आपको पास पार एप देगे समय खतम हो रहा मेरे पास में एक प्लीज सर चिक है एक प्रस्ट प्लीज सर कि प्लीज सर चिक है एक प्लीज सर चिक है अगर आप पे हिंबत है तो कहां से चिक है ठीक है एक एक आखरी कमेंट में ले लेती हूं क्योंकि समय मेरे पास में खतम हो रहा है प्रेम कुमार जी एक आखरी कमेंट अगर राजन्दी का इस तरीके से गिरता रहेगा तो कैसे इसको सुधारा जाए क्या कोई पहल नहीं होनी चाहिए इसके लिए कु कि पहल ही नहीं होती है तो दो लोग एंज्वाइ करते हैं एक दूसरे के खलाप बोलना और गलत से गलत शब्द को बोलना तो आने वाले समय में और गया आपको गलत शब्द मिल सकते हैं सुनने के लिए तो आप बताई ना देश में कौन ऐसा राजनितिक दल है जो पहल कर कि एक बैठक बोलाई जाए कि आईए हम लोग एक आचार संधीता बना लेते हैं बिल्कुल इस तरीके से संसत के अंदर कुछ शब्दों को बैद किया जाना चाहिए क्या देखें बैंड नहीं क्या जाएगा ना तो सजा हुई है इसे के परणाम है जो नेताओं का बढ़ बोला पान है कलको उनके लिए घाता को सकता है जो रहुल गांदी घाता को आपको भास्वा के लिए वी हो सकता है तो मुझे रगता है कि जो भी निता ब्यान बाची कर रह उसको समाथ कर दिये तो सभी रिदाओं इसमें क्या बोलना है क्या नहीं बोलना है जो कानूं सब्सक्राइब कर दिये कि जाएगी कि आएंदा इस तरीकी की शब्दों का इस्तमाल ना किया जाए या कोच पर्सनल टिपड़ी ना कि जाए किसी पर भी मडल्यादा और सुचिता कि राजनिक कांग्रेस जब से इस बेश की सत्ता संभाली है तब से ये करते आ रही है और उसका उधारन विपक्ष के द्वारा ही दिया गया था अटल जी नहीं कहा था आप उनके पर्लियामिंट के भासन को सुनिये कि अटल जी ने कांग्रेस और कांग्रेस के स्वरूप और लोगतांतिक ब्यवस्ता की प्रसंसा भी की ती देखे बक्ष और बीपक्ष विचारधाराओं की लड़ाई होती है हमारी विचारधारा अलग विचारधारा की साथ राजनित करते हैं लेकिन आप अपने राजनितिक लाव के लिए राजनितिक सब्दावलियों का प्रयोग अपने राजनितिक फाइदे के अनुरूप करने लगिए आप कभी इमानदारी से इसको टैज नहीं कर पाईएगा ये मेरा दावा है मै बार बार कहता हूं कि लेकिन सूचिता और मरियादा को इस garbage करने नहीं होना चाहिए यह पिछले यह जिए गयान दिये गए उसमें एक दम साफ दिखता है प्रमोट स्वावी जी एक आखरी कमेंट आपकी तरफ से और यह बात सत्य है कि राजनीती में एक लश्मन रेका होनी चाहिए लेकिन कॉंग्रेस पार्टी और उसके नेता बार बार उस लश्मन रेका को लामते है और इसका देश की जनता जवाब भी देती है तो मेरा विश् कुल मिलाकर राज़ूती का इसना तो यही गिरता जा रहा है इस तरह के बयानों का इस्तमाल किया जा रहा है सिर्फ वोट पाने के लिए दूसरी पार्टियों को बदनाम करने के लिए लेकिन फिलाल अगर देखा जाए आज की तारिक में जंता काफी समझदार है जंता मु नमस्कार